दोस्तों, हम अपने चैनल पे अक्सर हॉरर मूवीज, अर्बन लेजेंड्स और रियल स्टोरीज पे बात करते रहते हैं, लेकिन आज से हम पॉडकास्ट फॉर्मेट में कुछ हॉरर, मर्डर मिस्ट्री या थ्रिलर नॉवेल्स की कहानी को भी जानेंगे और ऐसी पॉडकास्ट वीडियोस महीने में आप एक या दो बार एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आप सभी अपनी लाइफ में काफी बिजी होंगे और शायद आपके पास नॉवेल्स को पढ़ने का वक्त ना हो, इसलिए मैं इन नॉवेल्स को पढ़ूंगा, इनकी एक समरी बनाऊंगा और आपको पूरी कहानी शॉर्ट में सुना दूंगा। मैं यहाँ एआई की मदद से कुछ कैरेक्टर्स की फोटोज भी जनरेट कर दूंगा ताकि जो लोग वीडियो देख रहे हो उन्हें सीन्स इमेजिन करने में या फिर कैरेक्टर्स को इमेजिन करने में आसानी हो। तो हाँ, इस सीरीज को मैंने novelcast नाम दिया है और आज की वीडियो novelcast की पहली एपिसोड है जहां हम Agatha Christie की एक बहुत ही फेमस नोवेल ABC Murders की कहानी को जानेंगे। अब क्योंकि ये novelcast की पहली एपिसोड है, यहाँ इंप्रूवमेंट्स की काफी गुंजाइश होगी और ऐसे में आप कमेंट्स में सजेशंस जरूर दीजिएगा। अब वीडियो शुरू करने से पहले मैं कह दूं कि जो लोग भी ग्रिम वेरिएशंस की नेक्स्ट वीडियो को एक्सपेक्ट कर रहे हैं उन्हें मैं बता दूं कि ग्रिम वेरिएशंस वाली वीडियो भी जल्द आएगी, मोस्टली तब जब पहली वीडियो पे एटलीस्ट हंड्रेड के व्यूज पूरे हो जाएं। तो हाँ, इसी के साथ novelcast की पहली कहानी को शुरू करते हैं। तो कहानी में जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि Agatha Christie mystery thriller genre की काफी रिनाउंड ऑथर रही हैं। उन्होंने कई नॉवेल्स लिखे हैं और उनकी नॉवेल्स को फिल्म या टीवी सीरीज में भी कई बार अडेप्ट किया गया है। Agatha Christie की कई किताबों में एक फिक्शनल कैरेक्टर बार बार आता है जिसका नाम है Hercule Poirot. Poirot एक बेल्जियन डिटेक्टिव है जो कि काफी स्मार्ट है और वो ब्रिटिश पुलिस की मर्डर केस सॉल्व करने में मदद करता है। Coming to the novel ABC Murders, well ये कहानी काफी पुराने टाइम में सेट है, लाइक नाइनटीन ट्वेंटीज या थर्टीज के टाइम में। कहानी की शुरुआत में हम कैप्टन हेस्टिंग्स से मिलते हैं जो कि अपने पुराने दोस्त Hercule Poirot से लंदन में मिलने आते हैं। पोयरो हेस्टिंग्स को एक रहस्यमयी पत्र दिखाते हैं जिसमें कुछ ऐसा लिखा था, आप खुद को बहुत होशियार समझते हैं ना, चलिए देखते हैं कि आप कितने चतुर हैं। ध्यान रखिएगा कि ये एक डिफिकल्ट चैलेंज हो सकती है। इस महीने की 21 तारीख को एंडोवर में कुछ तो जरूर होगा। अब दोस्तों, इस खत को किसी ABC नामक इंसान ने लिखा था और कैप्टन हेस्टिंग्स का मानना था कि ये लेटर कोई भी ऐसे ही लिख दिया होगा, लेकिन पोयरो अपने एक्सपीरियंस से कहते हैं कि शायद ये खत असली है और इसमें कुछ तो अजीब जरूर है। पोयरो ये खत स्कॉटलैंड यार्ड यानी पुलिस को भी दिखाते हैं और पुलिस का भी कहना था कि कोई आपके साथ मजाक ही कर रहा है। अब इसी के पैरेलल में हम एक कैरेक्टर को जान पाते हैं जिसका नाम है अलेक्जेंडर बोनापार्ट कस्ट और वो ट्वेंटी जून को एक type written list of names को देख रहा है। इस लिस्ट में वो पहले नाम पे टिक करता है। नाउ इक्कीस तारीख को एंडोवर में एक कत्ल हो जाती है। ये कत्ल एक साठ साल की बूढ़ी औरत का था जो कि एक छोटा सा टोबैको शॉप चलाती थी। उस बूढ़ी औरत का हस्बैंड एक पियक्कड़ था जो कि पी के हमेशा उससे झगड़ा करता था और इनका कोई औलाद नहीं था। इस बूढ़ी औरत की बस एक भतीजी थी नेम्ड मेरी ड्रॉर, जो कि लंदन में काम करती थी। इन बातों को जानने के बाद पुलिस को लगता है कि ये कत्ल उस बूढ़ी औरत का पति ही किया होगा, क्योंकि झगड़ों में वो बार बार कहता था कि मैं तुम्हें मार डालूंगा। बट द पॉइंट वाज कि वो पियक्कड़ इंसान इतना स्मार्ट नहीं है कि कत्ल के पहले वो पॉयरो को ऐसे लेटर लिख के चैलेंज वगैरह करे। इसके अलावा उस इंसान के पास एक एलाबाई भी था। एलाबाई बोले तो काइंड ऑफ प्रूफ कि कत्ल के वक्त वो उस लोकेशन पे नहीं बल्कि कहीं और था। अब जब पोयरो क्राइम सीन पे छानबीन और पूछताछ करते हैं तो उन्हें शॉप के टेबल पे एक रेलवे गाइड दिखता है। इस गाइड का नाम था ABC railway guide and this was a signal by the killer stating कि कत्ल उसने ही किया है, क्योंकि अगर आपको ध्यान हो तो लेटर भी ABC द्वारा ही लिखा गया था। पोयरो यहाँ उस बूढ़ी औरत के कुछ रिलेटिव से बात करते हैं, स्पेशली मैरी ड्रॉर से, लेकिन उनसे बात करके क्लियर था कि उनका भी इस कत्ल में कोई हाथ नहीं है। इनफैक्ट क्राइम सीन पे भी फिंगरप्रिंट्स वगैरह काफी अच्छे तरीके से हटाए गए थे। आस पड़ोस में पूछने पर बस इतना पता चलता है कि कत्ल के वक्त ऐसा कुछ अलग हुआ ही नहीं था, बस सेल्समैन कुछ बेच रहा था एंड ऑल दैट। ओवरऑल इस पॉइंट पे पोयरो को अपनी छानबीन से कुछ खास पता नहीं लग पाता। अब इस घटना के एक महीने बाद पोयरो को दूसरी खत मिलती है और इस बार खत में कत्ल का लोकेशन बेक्स हिल दिया गया था और डेट था ट्वेंटी फिफ्थ। ये खत मिलते पोयरो ब्रिटिश पुलिस और कमिश्नर्स वगैरह से मिलते हैं क्योंकि उन्हें किसी भी तरह से कत्ल होने से रोकना था। पोयरो कहते हैं कि ये कातिल अल्फाबेट से खेल रहा है, जहां पहली कत्ल मिसेस अशर की हुई, यानी उनका सरनेम ए से शुरू हुआ है और टाउन एंडोवर भी ए से ही स्टार्ट हुआ है जहां उनकी कत्ल हुई थी। सिमिलरली दूसरी कत्ल होने का लोकेशन बेक्स हिल बताया गया है जो कि बी से शुरू होता है और जिसे मारा जाएगा उसका सरनेम भी शायद बी से ही शुरू हो। इस अल्फाबेटिकल कत्ल को इंडिकेट करने के लिए ही किलर ABC रेलवे गाइड छोड़ता है क्राइम सीन पे और अपना नाम भी ABC बताता है। अब पुलिस पोयरो के इस डिडक्शन को सीरियसली लेती तो है, लेकिन वो लोग कुछ कर नहीं पाते क्योंकि कुछ ही दिन बाद 25 तारीख को वाकई एक कत्ल होता है जिसे पुलिस रोक नहीं पाई थी। यह कत्ल एक नौजवान लड़की का हुआ था जिसे बेल्ट से गला घोटकर समुद्र किनारे मार दिया गया था। इस लड़की का नाम बेटी बर्नार्ड था और वाकई सरनेम बी से ही शुरू हो रहा था। इनफैक्ट लड़की के लाश के नीचे इन्हें फिर से ABC रेलवेज गाइड किताब मिलती है, प्रूविंग कि ये कत्ल सेम कातिल किया है। इस पॉइंट पे ब्रिटिश पुलिस की तरफ से इंस्पेक्टर क्रोम को अपॉइंट किया जाता है और क्रोम का मानना था कि पोयरो जबरदस्ती का इस केस को लेकर हाइप अप हो रहे हैं। क्रोम पोयरो के साथ काम करने में ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रहे थे, लेकिन मैनेजमेंट के कारण दोनों को साथ में काम करना पड़ता है। ये लोग पता लगाते हैं कि बेटी बर्नार्ड, जिसकी अभी मौत हुई है, वो सी साइड कैफे में एज अ वेट्रेस काम करती थी। वो डोनाल्ड फ्रेशर नामक इंसान से इंगेज थी जो कि दूसरे शहर में रहता है और वो लोकल रियल स्टेट ऑफिस में काम करता है। खैर, इन्वेस्टिगेटर्स बेटी बर्नार्ड के परिवार से बात करने जाते हैं और हम जान पाते हैं कि उसके माता पिता एक रिटायर्ड कपल हैं। बेटी की एक बड़ी बहन भी है नेम्ड मेगन बर्नार्ड, जो कि लंदन में एज टाइपिस्ट काम करती है। बेटी के पेरेंट्स काफी रो रहे थे और वो बताते हैं कि उनकी बेटी अक्सर शाम में देर से घर आती थी। वो बेटी के फियांसे डोनाल्ड के बारे में भी अच्छी बातें बोलते हैं, इंडिकेटिंग कि डोनाल्ड का इस कत्ल से कोई लेना देना नहीं है। इंस्पेक्टर क्रोम यहाँ विक्टिम के कमरे की छानबीन करने लगते हैं और इसी दौरान पोयरो और हेस्टिंग्स की मुलाकात मेगन बर्नार्ड से होती है। मेगन, जो कि विक्टिम की बड़ी बहन है, वो पोयरो के बारे में जानती थी और वो ये तक जानती थी कि वो बहुत बड़े डिटेक्टिव है और ऐसे में मेगन पोयरो को कुछ जरूरी बातें बताने लगती है। मेगन कहती है कि उसकी बहन बेटी का स्वभाव थोड़ा फ्लर्टी था, यानी वो अनजान मर्दों से अटेंशन पाने के लिए फ्लर्ट करती थी और ये बात डोनाल्ड को भी पता थी, जिससे डोनाल्ड काफी चिढ़ता भी था। इस बात पे डोनाल्ड बेटी की काफी लड़ाई भी हुई है और रैंडम डिनर डेट्स वगैरह पे जाने के कारण ही बेटी घर देर से आती थी। एक बार तो बेटी एक दूसरे आदमी के साथ ईस्ट बॉर्न टाउन चली गई थी और इससे डोनाल्ड इतना गुस्सा हुआ था कि वो बेटी को मारने की धमकी भी दिया था। इस पॉइंट पे डोनाल्ड भी यहाँ आ जाता है और पोयरो उसे पीने के लिए विस्की देते हैं। देन पूछताछ में पोयरो डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि आप बेटी को कत्ल की रात फॉलो किए थे ना, क्योंकि आपको पता था बेटी अनजान लोगों से मिलती है और उस पर आपको हमेशा शक रहता था, तो आप बताओ बेटी उस दिन किससे मिली थी। ये सुन के डोनाल्ड पहले तो गुस्सा आता है, लेकिन फिर वो तुरंत बता देता है कि हाँ, वो बेटी को कत्ल की रात फॉलो करने बाहर निकला जरूर था। क्यों? क्योंकि डोनाल्ड को यह पता लगाना था कि बेटी किससे मिलने जा रही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डोनाल्ड बेटी को ढूंढ ही नहीं पाया और इसी कारण से वो अपने घर वापस चला गया था। तो ये सब इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद पुलिस अंदेशा लगाती है कि अगली कत्ल किसी ऐसे टाउन में होगी जो कि सी से शुरू होगा और किसी ऐसे आदमी की जिसका सरनेम सी से ही होगा। वैसे बेटी की कत्ल काफी बड़ी न्यूज बन गई थी, ऑल्दो जनरल पब्लिक को अब तक ये नहीं पता था कि पहली और दूसरी कत्ल आपस में लिंक्ड है। पुलिस भी ये बात बाहर नहीं जाने देना चाहती थी, वरना इससे सोसाइटी में अनरेस्ट आ सकता था। खैर तो आगे फाइनली तीसरी खत आती है और खत में लिखा था कि ये कत्ल चर्स्टन टाउन में तीस तारीख को होगी। Now this letter was different क्योंकि यूजुअली खत कत्ल से कुछ दिनों पहले आती थी, लेकिन इस बार ये लेटर तीस तारीख को ही आई है, यानी आज ही कत्ल होने वाली थी। पोयरो पाते हैं कि ये खत 27 तारीख को लिखी गई थी और खत के ऊपर गलत एड्रेस लिखा गया था। I mean White Horse Mansion लिखा गया था instead of White Haven Mansion जहां पोयरो रहते हैं। तो इसी एड्रेस कंफ्यूजन की वजह से ये खत लेट हो गई है और ऐसे में पोयरो पुलिस वगैरह के साथ तुरंत चर्स्टन के लिए निकलते हैं। स्टेशन पे हेस्टिंग्स और पोयरो क्रोम से मिलते हैं और यहाँ हेस्टिंग्स का कहना था कि कातिल जानबूझकर गलत एड्रेस लिख दिया। वहीं क्रोम का मानना था कि गलत एड्रेस गलती से ही लिखी गई होगी। खैर जैसे ही ट्रेन खुल जाती है, इन्वेस्टिगेटर्स को खबर मिलती है कि चर्स्टन के सर कारमाइकल क्लार्क मृत पाए गए हैं। कारमाइकल क्लार्क एक रिटायर्ड डॉक्टर थे जिन्हें चाइनीज आर्ट कलेक्ट करना पसंद था। इनफैक्ट वो एक काफी फेमस इंसान थे और उनकी मौत तो एक मीडिया सेंसेशन बन ही जाएगी, जिससे पब्लिक को भी इस केस के बारे में सब पता चल जाएगा। देखा जाए तो पहले ए का कत्ल हुआ, देन बी का और अब सी का।
इनफैक्ट किसी को नहीं पता कि ये कत्लें कब और कहां जाके रुकेंगी। खैर तो इसके बाद इन्वेस्टिगेटर्स कारमाइकल क्लार्क के घर पहुंचते हैं जो कि सी साइड था ऑन ए क्लिफ। वहां का बटलर इन्हें घर के अंदर लाता है और इनकी मुलाकात फ्रैंकलिन क्लार्क से होती है जो कि विक्टिम का भाई है। फ्रैंकलिन काफी स्मार्ट और कंपोज्ड इंसान था और जब उसे पता चलता है कि उसके भाई का कत्ल कोई सीरियल किलिंग का हिस्सा है तो वो एकदम आश्चर्य में था। फ्रैंकलिन बताता है कि कारमाइकल क्लार्क की बीवी लेडी क्लार्क को कैंसर हुआ है और कारमाइकल अपने रूटीन इवनिंग वॉक के दौरान मारे गए। इस एरिया में अक्सर टूरिस्ट्स आते हैं और कारमाइकल के रूटीन को तो कोई भी लर्न कर सकता था उन्हें रोज देख के। इसके बाद इन्वेस्टिगेटर्स कारमाइकल के सेक्रेटरी थोरा ग्रे से भी मिलते हैं और थोरा बताती है कि कारमाइकल को किसी तरह की धमकी या अनयूजुअल लेटर्स वगैरह नहीं मिले थे। और पता करने पे मालूम चलता है कि कारमाइकल को पीछे से अटैक करके मारा गया था, जस्ट लाइक मिसेस एशर। इससे उनकी इंस्टेंटली मौत हो गई थी और हम रीडर्स को ऐसा प्रतीत होता है मानो इन इन्वेस्टिगेटर्स को अब तक किसी भी तरह का सुराग नहीं मिल रहा था। अब इन घटनाओं के कई दिन बाद अलेक्जेंडर बोनापार्ट कर्स्ट एक मूवी थिएटर से निकल रहा होता है जब उसे चर्स्टन में हुई कत्ल की आर्टिकल्स वगैरह दिखती है। By the way Alexander Bonaparte Cust बहुत बड़ा नाम है तो मैं उसे ए बी सी बोलूंगा। खैर तो वो जान पाता है कि कारमाइकल क्लार्क के कत्ल को बेटी बर्नार्ड के कत्ल से लिंक किया जा रहा है। यह सब पढ़ के एबीसी एक पार्क बेंच पर बैठ के कुछ सोचने लगता है। वहीं पास बैठा एक यंग मैन कह रहा होता है कि यह कत्ल कोई पागल इंसान ही कर रहा है, मे बी वर्ल्ड वॉर वन में सर्विस करके पागल हो गया होगा। यह सुन के एबीसी काफी घबरा जाता है क्योंकि वो वॉर का हिस्सा था। वो खुद की सैनिटी को क्वेश्चन कर रहा था और उसे सर दर्द भी हो रहा था। एबीसी को इस हालत में देख वो यंग मैन वहां से भाग निकलता है। दूसरी तरफ कत्लों की खबर हर तरफ मीडिया में फैल गई है और ऐसे में पोयरो एक डिफरेंट तरीका अपनाने की सोचते हैं। पोयरो कहते हैं कि वो विक्टिम्स के करीबी रिश्तेदार से इन क्राइम्स पे बात करेंगे क्योंकि कई बार लोग अपनी मेमोरीज को एडिट कर लेते हैं विदाउट इवन रियलाइजिंग। तो इस तरीके से मे बी उन्हें कुछ क्लूज वगैरह मिले। वहीं मिसेस आशर की भतीजी मेरी ड्रॉ, देन मेगन बर्नार्ड और फ्रैंकलिन क्लार्क भी पोयरो की इन्वेस्टिगेशन में मदद करना चाहते थे। फ्रैंकलिन का तो यह तक कहना था कि वो क्रोम के तरीकों से खुश नहीं है और अगर पोयरो इंडिपेंडेंटली इस मामले की तह तक जाना चाहते हैं तो वो इस पूरे ऑपरेशन को फंड करेगा यानी फाइनेंस करेगा। तो अगले दिन पोयरो सभी इंटरेस्टेड पार्टीज को बुलाते हैं और एक स्पीच देते हैं सेइंग कि किलर एक ऐसा इंसान है जो कि मेंटली स्टेबल नहीं है और आप सभी लोग कुछ तो ऐसा इंपॉर्टेंट जानते हैं जो शायद आपको खुद भी पता ना हो। ये सब सुन के मेगन बर्नार्ड और डोनाल्ड फ्रेजर थोड़ा विचलित होते हैं, लेकिन बाकी लोग एकदम इंथुजियास्टिक थे। बस फिर क्या था, तहकीकात नए सिरे से शुरू की जाती है और सभी लोगों को दोबारा क्वेश्चन किया जाता है। अब इन क्वेश्चनेयर के दौरान कुछ नई बातें सामने आती है। लाइक मेगन बर्नार्ड को याद आता है कि उनकी मां बेटी के लिए न्यू स्टॉकिंग्स खरीदी थी। देन कारमाइकल क्लार्क के सेक्रेटरी थोड़ा को लेडी क्लार्क फायर कर दी थी क्योंकि उन्हें शक था कि कारमाइकल क्लार्क का थोड़ा के साथ चक्कर चल रहा था। अब लेडी क्लार्क से मिलने में पता लगता है कि वो कुछ समय से बीमार चल रही हैं, इस वजह से उन्हें बिल्कुल याद नहीं कि वो पोयरो को क्या बताना चाहती थी। लेकिन हाँ, वो थोड़ा से नफरत जरूर करती हैं। लेडी क्लार्क ये तक बताती है कि कत्ल के दिन वो थोड़ा को किसी अनजान आदमी से मिलते देखी थी, जबकि थोड़ा का कहना था कि वो उस दिन किसी से नहीं मिली थी। तो क्या थोड़ा झूठ बोल रही है या फिर थोड़ा इस डिटेल को मिस कर गई? खैर, इस पॉइंट तक अगली खत आ चुकी थी और ये डॉन कैस्टर में 11 सितंबर को होने वाला था। ये जानते ही पॉयरो वापस से सिविलियन ग्रुप को गैदर करवाते हैं और यहाँ फ्रैंकलिन एक लिस्ट भी बनाता है जिसमें लिखा गया था कि फिलहाल इन्वेस्टिगेशन में हमें क्या-क्या पता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि कत्ल के दिन वो किससे मिली थी, और थोड़ा पहले तो डिनाई करती है लेकिन फिर वो बताती है कि वो एक वॉर वेटरन से मिली थी जो कि स्टॉकिंग्स बेच रहा था। अब अगर आपको ध्यान हो तो मेगन की मॉम भी बेटी के लिए स्टॉकिंग्स खरीदी थी। इनफैक्ट मिसेस अशर की दुकान पे भी पोयरो एक न्यू स्टॉकिंग्स को देखा था, यानी हर हाल में कत्ल वाली जगह पे एक स्टॉकिंग सेलर जरूर दिखा था जो कि एक वॉर वेटरन भी है। पोयरो फौरन ये सब क्रोम को बताते हैं ताकि क्रोम इस तरह के स्टॉकिंग सेल्समैन को ढूंढ सके। वहीं दूसरी तरफ हम अलेक्जेंडर बोनापार्ट पे वापस फोकस कर पाते हैं और अगर आप ध्यान दें तो इसका नाम है ABC. इनफैक्ट वो वॉर वेटरन भी है ना। वो जहां पे रह रहा था वहां की लैंड लेडी मिसेस मर्बरी उससे पूछती हैं कि क्या तुम आज फिर से ट्रैवल कर रहे हो। ABC कहता है कि वो चेल्टनहम के लिए निकल रहा है और यहाँ मिसेस मर्बरी पेपर वगैरह देख के इन मर्डर्स की बात करती हैं और ये सुनते ABC थोड़ा इरिटेटेड नजर आता है। ABC जब यहाँ से निकलता है तो वो अपने पीछे एक रेलवे गाइड छोड़ गया था which was ABC railway guide. अब लैंड लेडी और उनकी बेटी लिली की बातों से हम समझ पाते हैं कि ABC पिछली कत्ल के वक्त चर्स्टन में था और फिलहाल वो चेल्टनहम नहीं बल्कि डॉन कैस्टर जा रहा है। इन बातों से कहीं ना कहीं हम रीडर का शक पूरी तरह से ABC पे बढ़ने लग जाता है जो कि हमारे लिए काइंड ऑफ एक अनजान आदमी है। Coming back to Poirot, Franklin यहाँ पोयरो से बात करके उसे बताता है कि थोड़ा एक अच्छी लेडी है और उसका कारमाइकल क्लार्क से कोई गलत संबंध नहीं था। इनफैक्ट फ्रैंकलिन अपने भाई की एक लेटर पोयरो को दिखाता है जिसमें कारमाइकल थोड़ा को एज हिज डॉटर बता रहे थे। इस पे पोयरो फ्रैंकलिन से कहते हैं कि कौन कैसा है ये मैं खुद से जज करूंगा। अब 11 सितंबर को हेस्टिंग्स और पोयरो डॉनकास्टर में एक हॉर्स रेस इवेंट पे जाते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि मे बी कत्ल यहीं हो क्योंकि यहीं पे सबसे ज्यादा भीड़ थी। यहाँ इनके साथ थोड़ा भी थी ताकि थोड़ा कातिल को आइडेंटिफाई कर सके क्योंकि वही स्टॉकिंग सेलर को क्लियरली देखी थी। अब उसी शहर में एक थिएटर के बाहर भीड़ में लोगों को लाश मिलती है और उस लाश पे ABC रेलवे गाइड था। हम वहां अलेक्जेंडर बोनापार्ट कस्ट यानी ABC को देख पाते हैं जिसके शर्ट स्लीव पे खून लगा था और उसके कोट में एक नाइफ थी। ABC को बिल्कुल आइडिया नहीं था कि उसके पास ये चाकू कहां से आ गया और आसपास पुलिस को आता सुन वो ट्रेन स्टेशन की ओर निकल जाता है। वहीं पुलिस को लाश मिल चुकी थी और मरने वाले का नाम जॉर्ज अर्सफील्ड था। अब आइडियली विक्टिम के लास्ट नेम की पहली अल्फाबेट डी होनी चाहिए थी लेकिन इस केस में वो ई है विच वाज सरप्राइजिंग। पुलिस को लगता है कि कातिल से मे भी गलती हुई हो और कंफ्यूजन में वो किसी और को मार गिराया। इस पॉइंट पे पुलिस को पता लगता है कि कोई अलेक्जेंडर बोनापार्ट कस्ट नामक इंसान एक होटल में ठहरा हुआ था और होटल की मेड उसके पास चाकू देखी थी। पुलिस फौरन होटल के उस कमरे में छानबीन करती है जिसमें ABC रह रहा था। वहां उन्हें लार्ज सप्लाई में स्टॉकिंग्स मिलती है और पुलिस वाज श्योर कि उन्हें उनका किलर मिल चुका है। वो फौरन ABC के बारे में सब कुछ पता करते हैं, देन उसके लैंडलॉर्ड के यहाँ जाते हैं जहां से उन्हें पता लगता है कि ABC आजकल अजीब बिहेव करता है, लाइक पागलों की तरह न्यूज़पेपर पढ़ना, देन वो कहाँ जा रहा है, उनकी झूठी जानकारी देना वगैरह वगैरह। हम रीडर्स ये भी जान पाते हैं कि पहले ही कत्ल के समय से उन डेट्स पे ABC मर्डर वाले एरिया में था। ABC के रेंटेड हाउस में छानबीन करने में पुलिस को वो सभी स्टेशनरी आइटम्स भी मिल जाती हैं जिनसे लेटर्स लिखे गए हों टू पॉयरॉय। इनफैक्ट पुलिस को तो अब ABC रेलवे गाइड्स भी मिलती है एंड देन वो चाकू भी जिससे चौथी कत्ल हुई थी। This was more than enough to prove कि ABC ही कातिल है और सभी एकदम खुश थे। लेकिन for some reason Poirot was not very happy. Poirot को अब भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ABC ये कत्ले कर क्यों रहा था। हद तो तब होती है जब कुछ समय के बाद ABC खुद को पुलिस के हवाले कर देता है और वो खुद को पागल बता रहा था। पोयरो नोटिस करता है कि ABC के पास सेकंड कत्ल यानी बेक्सहिल वाले कत्ल का एलिबाई भी है। स्टिल वो खुद को डिफेंड करने के बजाय ये कह रहा है कि मैं मेंटली स्टेबल नहीं हूं। अब आप पूछ सकते हैं कि कैसी एलिबाई थी। वेल, एक माइनिंग इंजीनियर बताता है कि जब बेक्सहिल में कत्ल हुआ था तब ABC उसके साथ होटल में डोमिनोज खेल रहा था। इन कंफ्यूजन के कारण केस काफी पेचीदा हो गया था, क्योंकि देखा जाए तो एक तरफ ABC के खिलाफ इतनी सारी सबूतें हैं, वहीं दूसरी तरफ ABC के कत्ल करने की मोटिव का बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा। इनफैक्ट ABC खुद को लेके ही श्योर नहीं है और वो इंसैनिटी प्लीड कर रहा है। ऐसे में पोयरो हेस्टिंग्स और इस केस से जुड़े सभी लोगों को बेक्सहिल बुलाते हैं। पोयरो यहाँ सभी को टी पे बुलाते हैं और वो सभी लोगों के साथ एक गेम खेलना चाहते हैं जहां वो सबसे एक सवाल पूछेंगे। वो फ्रैंकलिन क्लार्क से पूछते हैं कि स्कॉट घुड़दौड़ में टोपी के बारे में उनका क्या विचार है, और क्लार्क बताते हैं कि टोपी हमेशा की तरह दिखावटी थी। वो डोनाल्ड फ्रेजर से पूछते हैं कि उनकी वार्षिक छुट्टी कब थी और फ्रेजर बताते हैं कि यह अगस्त की शुरुआत में थी। वो थोड़ा ग्रे से पूछते हैं कि क्या वह कारमाइकल क्लार्क की पत्नी की मृत्यु के बाद उनसे शादी करती। ये सुन के थोड़ा नाराज हो जाती है और कहती है कि वो अपने नियोक्ता यानी उनके जो एम्प्लॉयर है उसे एक पिता के रूप में मानती थी और अंततः कहती है कि वो ऐसा नहीं करती। अब जब यह सवाल थोड़ा से पूछा गया था तो हम रीडर्स को बताया जाता है कि फ्रैंकलिन इससे गुस्से में दिख रहा था। नाउ पोयरो मेगन से पूछते हैं कि क्या वो चाहती है कि इस मामले को सुलझाया जाए और मेगन जोर से ना कहती है। इससे पोयरो उनकी ईमानदारी से प्रभावित होते हैं। वो मेरी रॉ से पूछते हैं कि क्या उनका कोई बॉयफ्रेंड है और वह हाँ कहती है। अंत में वो घोषणा करते हैं कि वो और हेस्टिंग एक दूसरे काम पे बाहर जाएंगे। नाउ इन क्वेश्चंस को सुनकर हम रीडर को ज्यादा समझ नहीं पाते कि पोयरो के दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन कुछ तो जरूर चल रहा था। अब अगले दिन पोयरो ABC से मिलते हैं एंड सरप्राइजिंगली ABC उन्हें नहीं पहचानता था। ABC को तो लगता है कि पोयरो शायद कोई वकील है and this was again surprising क्योंकि कातिल तो पोयरो को स्पेशली खत लिख रहा था ना। पूछताछ में पता चलता है कि ABC बचपन से उतना स्मार्ट नहीं था, इसलिए वो वॉर में हिस्सा लिया और वॉर वाला वक्त उसके लिए ठीक ठाक ही था। वॉर के बाद उसका क्लर्क वाला करियर अच्छा नहीं चला, इसलिए अब वो स्टॉकिंग्स बेचने का काम करता है। ABC का कहना था कि कोई तो उसको फंसा रहा है क्योंकि उसे रेलवे गाइड्स के बारे में कुछ भी नहीं पता। वो मिसेस एशर के पास भी इसलिए गया था क्योंकि कहीं से तो वो स्टॉकिंग बेचना शुरू करेगा ना। ABC को डोमिनोज के खेल की याद आती है और एक अन्य खेल की भी जो उसने एक बार एक अजनबी के साथ खेला था जिसने उसकी हथेली पढ़ी थी। उस अजनबी ने भविष्यवाणी की थी कि ABC प्रसिद्ध होगा, लेकिन साथ ही वह यह भी कहा था कि ABC हिंसक तरीके से मरेगा, शायद फांसी के तख्ते पर। ABC डरते हुए स्वीकार करता है कि उसके मिर्गी के दौरे उसे चीजें भूलने पे मजबूर कर देते हैं। पोयरो पूछते हैं कि क्या वो इस बात को लेकर निश्चित है कि उसने हत्याएं की हैं, और ABC कहता है कि हाँ, लेकिन उसे यह नहीं पता कि उसने ऐसा क्यों किया, कब किया या फिर कैसे किया। अब दोस्तों इस पॉइंट पे किताब में सिर्फ दो चैप्टर्स बचे हैं और अब सारे राज एक एक करके खुलने लगेंगे। पोयरो बताते हैं कि कत्लों की जो अल्फाबेटिकल स्कीम थी वो ऑर्डर को दर्शाती है, लेकिन देखा जाए तो विक्टिम्स के बीच कोई भी लिंक नहीं था। पोयरो स्वीकार करते हैं कि उन्होंने रेलवे गाइड को महत्व दिया था क्योंकि ABC का चयन एक रेलवे उन्मुख यानी रेलवे माइंडेड व्यक्ति की ओर इशारा करता है जिसके पास बचकानी व्यवस्थाएं थी। बेटी बर्नार्ड की मौत से यह संकेत मिलता है कि हत्यारा एक आकर्षक यानी कि अट्रैक्टिव आदमी होना चाहिए जो उसे आकर्षित कर सके। तभी तो बेटी उसके साथ डेट पे गई होगी जहां बेटी के बेल्ट से ही उसका गला घोट के उसे मारा गया होगा। मतलब बेटी का बेल्ट जबरदस्ती तो नहीं निकाला गया होगा, प्यार से उसके साथ फ्लर्ट करते हुए निकाला गया एंड then उसी से गला घोट दिया गया। तो हाँ, ये प्रूव करता है कि जो भी बेटी के साथ था यानी जो कातिल है वो सुंदर या अच्छा दिखता है। और ABC की अगर हम बात करें तो वो तो बहुत ही सामान्य यानी बहुत कॉमन दिखने वाला आदमी है। एंड then ABC के पास ऐसी फ्लर्टी स्किल भी नहीं है कि वो बेटी को इस कदर लुभा सके। इनफैक्ट बेटी वाले कत्ल की तो एलिबाई भी ABC के पास थी। तो इससे तो प्रूव होता है कि बेटी वाली हत्या ABC ने नहीं करी है। लेकिन हम ये तो कह सकते हैं कि बाकी कत्ल वो किया हो। अगर ऐसा है तो बेटी के कत्ल के वक्त वहां ABC रेलवे गाइड कैसे मिला? क्योंकि ये रेलवे गाइड वाली बात तो सिर्फ और सिर्फ पोयरो और कुछ पुलिस वालों को ही पता था। यानी कातिल एक ही इंसान है जो कि ये चारों कत्ल किया है और वो कातिल ABC नहीं है। अब पोयरो जब वापस लेटर्स को पढ़ते हैं तो वो समझ पाते हैं कि कातिल कोई मेंटल डिसऑर्डर वाला आदमी भी नहीं है, बल्कि एक ऐसा आदमी है जो प्रिटेंड कर रहा है कि वो मेंटली चैलेंज्ड है। दरअसल कातिल को इन चार खून में सिर्फ एक कत्ल करना था, लेकिन वो जानबूझ के चार कत्ल किया ताकि सबको लगे कि ये किसी तरह का सीरियल किलिंग है। तभी तो उसके एक सबसे खास मर्डर की ओर से सबका ध्यान हट जाएगा और लोग उस एक खास कत्ल को इंडिपेंडेंटली नहीं देखेंगे। तो आखिर इन चार कत्लों में से वो खास कत्ल कौन सा है? Well, it was the third murder, क्योंकि इस कत्ल को रोक पाने के लिए पोयरो और पुलिस को बिल्कुल वक्त नहीं मिला था। अगर आपको याद हो तो तीसरे कत्ल वाला खत लेट आया था और सेम डे कत्ल हुआ था। ऐसा इसलिए क्योंकि कातिल ने जानबूझकर गलत एड्रेस दिया था ताकि इस खास कत्ल को किसी भी हाल में रोका जा सके। Now the question here is कि आखिर कातिल है कौन? पोयरो पॉइंट आउट करते हैं कि कातिल है फ्रैंकलिन क्लार्क, जो कि विक्टिम कारमाइकल क्लार्क का भाई है। जी हां दोस्तों, ये सुनते फ्रैंकलिन हंस के कहता है कि मैंने कत्ल नहीं किया है, लेकिन पोयरो यहां ये सारे प्रूफ्स प्रोड्यूस करना शुरू करते हैं। फ्रैंकलिन वह था जिसने सबसे पहले पीड़ित परिवारों को एक साथ लाकर हत्यारे का पता लगाने का विचार सुझाया था ताकि वो हमेशा उनसे एक कदम आगे रह सके। वो जांच के करीब आ जाता था और खुद को पोयरो का प्रशंसक बताता था, पत्रों की नकारात्मकता का कोई संकेत नहीं दिखाता। बेटी को उसकी खुद की बेल्ट से मारा गया था और इसका मतलब है कि बेटी ने किसी को यह करने की अनुमति दी थी। फ्रैंकलिन क्लियरली अट्रैक्टिव और फ्लर्टी दोनों था और वो बेटी को आसानी से आकर्षित यानी कि अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता था। उसने एक दिन उनके सभा के दौरान यहाँ एक लिस्ट बनाई थी जो कि उसके व्यवस्थित दिमाग को इंडिकेट करती है। Now the question is कि फ्रैंकलिन ऐसा किया क्यों? वेल, पोयरो के हिसाब से फ्रैंकलिन का मोटिव भी एकदम क्लियर है। वो अपने भाई की संपत्ति का वारिस बनना चाहता था और अगर उसके भाई और थोड़ा के बीच शादी हो जाती तो उनके बच्चे फिर वारिस होते। अब थोड़ा भले यह दिखाई कि उसकी कोई नियत नहीं थी, लेकिन उसकी नियत थी। अभी तो फ्रैंकलिन के भाई की मृत्यु के बाद उसने अपना ध्यान फ्रैंकलिन की ओर मोड़ लिया था। ओके, अगर हम मान भी लेते हैं कि चलो फ्रैंकलिन ही कातिल है, तो ABC इन सब पचड़ों में कैसे पड़ा और कई सबूत उसके खिलाफ क्यों है? इनफैक्ट ABC खुद क्यों बोल रहा कि वो कातिल है? वेल, फ्रैंकलिन रैंडमली एक बार ABC से मिला था और तभी उसके दिमाग में यह आइडिया आया। ABC को एपिलेप्सी थी, यानी उसे कुछ याद नहीं रहता था, और फ्रैंकलिन सोचा कि वो कत्ल वगैरह करके आराम से ABC को फंसा देगा। फ्रैंकलिन ने ABC को उसके असाइनमेंट्स देने के लिए पत्र लिखे जिसमें स्टॉकिंग्स बेचने का काम दिया गया था। जी हाँ, फ्रैंकलिन ही ABC को हायर किया था और उन जगहों पे भेज देता था जहां पे स्टॉकिंग्स उसे बेचना है और उन्हीं जगह पे कत्ल होती थी, यानी फ्रैंकलिन खुद कत्ल करता था। इनफैक्ट इसके बाद फ्रैंकलिन उसे वह टाइपराइटर भी भेजा जिसपे फ्रैंकलिन खुद से लेटर्स लिखा था। मूल रूप से बेचारा ABC सोचता था कि किसी ने उसे स्टॉकिंग्स बेचने के लिए काम पर रखा है और वह बस यही कर रहा था और कुछ नहीं, लेकिन किसे बेचना है यह फ्रैंकलिन तय करता था और इसलिए ऐसा लगता था कि ABC हत्यारा है, क्योंकि कत्ल वाली जगह पे ABC पहले आता था क्योंकि फ्रैंकलिन उसे भेजता था। फ्रैंकलिन ने ए से किसी को मारा, देन बी से भी किसी को मार डाला, यह सुनिश्चित करते हुए कि हमेशा ABC आसपास हो। चौथे कत्ल के दौरान वो रैंडमली किसी को मार दिया क्योंकि उसे जिसे एक्चुअली में मारना था उसको तो वो मार चुका था, यानी उसका काम हो चुका था और ऐसे में अब उसे पैटर्न वगैरह फॉलो करने की जरूरत नहीं थी। देन वो थिएटर से बाहर निकलते वक्त चाकू ABC के कोट में डाल दिया। अब क्योंकि ABC थोड़ा मेंटली अनवेल था, वो इस सबूत और अन्य शहरों में अपनी उपस्थिति के आधार पर फैसला करता है कि वो खुद दोषी होगा। ABC को अपना तो कुछ याद रहता नहीं था, तो वो कहीं ना कहीं सोचने लग गया था कि हो सकता है मैं ही सभी को मार रहा हूं क्योंकि सारी क्लूज तो मेरी तरफ ही पॉइंट आउट करती है। जबकि सच तो यह है कि ABC को फ्रैंकलिन द्वारा बहुत ही स्मार्टली, बहुत ही चतुर तरीके से फ्रेम किया गया था। आगे प्रूफ्स के तौर पे पोयरो कहते हैं कि कुछ विटनेसेस आइडेंटिफाई किए हैं कि फ्रैंकलिन थिएटर के बाहर दिखा था। देन कैफे की एक दूसरी वेट्रेस उसे बेटी के साथ भी देखी थी। इनफैक्ट ABC के टाइपराइटर की एक की पे फ्रैंकलिन की फिंगरप्रिंट पाई गई है। ये सब सुनते फ्रैंकलिन कबूल कर लेता है कि हाँ, कत्ल उसने ही किया है। इसके बाद फ्रैंकलिन एकदम से खुद को शूट करने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी पर्सनल गन में गोलियां नहीं थी। जी हाँ दोस्तों, पोयरो पहले ही नौकरों से बोलकर उसके बंदूक से गोलियां निकलवा दिए थे क्योंकि पोयरो को आइडिया था कि फ्रैंकलिन ऐसा कुछ कर सकता है। फाइनली फ्रैंकलिन को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब इस पॉइंट पे Hastings was impressed as usual, लेकिन अब भी कुछ अनआंसर्ड क्वेश्चंस थे। फॉर एग्जाम्पल, एक बार पोयरो सबको चाय पे बुलाकर एकदम रैंडम क्वेश्चंस पूछा था, तो ऐसा वो क्यों किया था? पोयरो बताते हैं कि उस वक्त कुछ सवाल तो वो वाकई में सिर्फ गेम सेक के लिए ही पूछा था, लेकिन जो सवाल वो थोड़ा सा पूछा था वो फ्रैंकलिन के रेज को अनमास्क करता है। अगर आपको याद हो तो थोड़ा सा पूछा गया था कि क्या वो शादी करना चाहती थी कारमाइकल क्लार्क से, और इससे फ्रैंकलिन गुस्सा हुआ था। देन उन क्वेश्चंस के दौरान मेगन नहीं चाहती थी कि कातिल पकड़ा जाए, और ऐसा इसलिए क्योंकि मेगन को लग रहा था कि कातिल में भी डोनाल्ड हो सकता है, और अब वो और डोनाल्ड एक दूसरे को चाहने लगे हैं और मेगन नहीं चाहती थी कि डोनाल्ड जेल जाए। अब मेगन को उस वक्त थोड़ी पता था कि डोनाल्ड वाकई कातिल नहीं है। वैसे एक मजे की बात, पोयरो ये झूठ बोल दिए थे कि उन्हें टाइपराइटर पे फ्रैंकलिन के फिंगरप्रिंट्स मिले, क्योंकि इस झूठ के कारण ही फ्रैंकलिन झट से कबूल कर लिया कि हाँ, वही कातिल है। तो finally the case was solved. और सबसे अच्छी बात यह है कि ABC यानी अलेक्जेंडर बोनापार्ट कस्ट, जो कि गुनहगार नहीं था, वो भी बच गया। इस केस के बाद ABC फेमस हो गया था और सभी उसके इंटरव्यू लेना चाहते थे। यहीं पे ABC Murders नोवेल खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी पूरी नोवेल की कहानी और जाहिर सी बात है कि यहाँ मैं काफी कुछ शॉर्ट करके आपको बताया हूँ ताकि आप पूरी कहानी को भी अच्छे से समझ जाए, सारे प्लॉट्स भी कवर हो जाएं, लेकिन वीडियो बहुत लंबी भी नहीं बने जिससे आप बोर हो जाएं। नोवेल के अंदर कई बहुत छोटी मोटी डिटेल्स भी होती हैं जिन पे मैं बात नहीं किया हूं, वो जानना है तो आपको किताब ही पढ़ना होगा। लेकिन हाँ, जो भी इंपॉर्टेंट प्लॉट पॉइंट था वो मैं सारे बता दिया हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको novelcast का पहला एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आपके पास कुछ सजेशंस हैं तो वो भी हमें जरूर बताइएगा, क्योंकि सजेशंस के साथ ही हम आगे के एपिसोड्स को और भी बेहतर बना पाएंगे। चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसी पॉडकास्ट एंड वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।